हेलो, MISHRA CLASSES की तरफ से सभी को नमस्कार। आज फिर एक बार क्वेश्चन लेकर के हम आए हैं। चैप्टर का नाम है CHEMICAL COORDINATION AND INTEGRATION। तो चलिए शुरू करते हैं बगैर टाइम खत्म किए हुए। तो पहला क्वेश्चन आज हम यही करने जा रहे हैं कि यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए पैराथार्मोन हार्मोन ब्लड में कैल्शियम आयन के लेवल को बढ़ाता है या घटाता है, तो ब्लड में कैल्शियम के लेवल को बढ़ाता है। और थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन ब्लड में कैल्शियम के लेवल को घटाता है। दूसरा क्वेश्चन यदि पूछा जाता है कि एड्रिनल ग्लैंड की ओरिजिन कैसी होती है, तो एड्रिनल ग्लैंड की ओरिजिन एक्टोमीजोडर्मल होती है, क्योंकि एड्रिनल ग्लैंड दो पार्टों से मिलकर बनी होती है, outer part adrenal cortex and inner part adrenal medulla. Adrenal cortex की ओरिजिन मेसोडर्मल है और एड्रिनल मेडुला की ओरिजिन एक्टोडर्मल है, मतलब एड्रिनल ग्लैंड की ओरिजिन एक्टोमीजोडर्मल है। नेक्स्ट, अगर तुमसे पूछा जाता है लाइफ सेविंग हार्मोन कहाँ से क्रिएट होते हैं, तो आपका आंसर है एड्रिनल मेडुला से सिक्रीट होते हैं। लाइफ सेविंग हार्मोन को ही इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं या स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं, जब अनफेवरेबल कंडीशन से ये बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं। अगर क्वेश्चन तुमसे पूछा जाता है कि पैंक्रियास किस टाइप की ग्लैंड है, तो पैंक्रियास एक कंपाउंड ग्लैंड है। पैंक्रियास के अंदर एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन पार्ट दोनों मौजूद हैं। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आइलैंड ऑफ लैंगरहैंस में मेनली कितने टाइप की सेल्स पाई जाती हैं, तो टू टाइप की, एक अल्फा सेल और दूसरी बीटा सेल पाई जाती हैं। अगर क्वेश्चन तुमसे पूछा जाता है कि इंसुलिन हार्मोन किस पर कंट्रोल करता है, तो ये ग्लाइकोजेनेसिस पर कंट्रोल करता है। ग्लाइकोजेनेसिस क्या होती है? इसमें ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट किया जाता है। और ग्लूकेगॉन हार्मोन किस पर कंट्रोल करता है? ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लाइकोनियोजेनेसिस पर कंट्रोल करता है। ग्लाइकोजिनोलाइसिस में ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाता है और ग्लूकोनियोजेनेसिस में प्रोटीन को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगर तुमसे पूछा गया कि टेस्टिस क्या है तो मेल की प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होते हैं, और ओवरी क्या है, फीमेल की प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है। अगर तुमसे पूछा जाता है ए एन एफ मतलब एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर कहाँ से सिक्रीट होता है, तो आरिकल की वाल से सिक्रीट होता है। और ये क्या काम करता है, ब्लड वेसल्स को फैला देता है, जैसे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, तो ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है। अगर तुमसे क्वेश्चन पूछा गया एपीनेफ्रिन किसका डेरिवेटिव है, तो ये अमीनो एसिड का डेरिवेटिव है। नेक्स्ट, अगर तुमसे पूछा जाए हार्मोन क्या होते हैं, तो हार्मोन केमिकल मैसेंजर होते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाए सेकंड केमिकल मैसेंजर कौन-कौन से हैं, तो A M P, I P three, C A two plus ion, इनको क्या कहा जाता है, सेकंड केमिकल मैसेंजर कहते हैं। तो आज मैंने कुछ ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं, इन क्वेश्चंस की बार-बार करें प्रैक्टिस। दूसरी सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि MISHRA CLASSES के द्वारा नीट के लिए टेस्ट सीरीज ओपन कर दी गई है और टेस्ट सीरीज 100% फ्री है। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, इसमें चैप्टर वाइज भी टेस्ट हैं और फुल सिलेबस के भी टेस्ट हैं। रजिस्ट्रेशन आज से ओपन हो चुके हैं और रजिस्ट्रेशन 1 फरवरी तक रहेंगे, क्योंकि टेस्ट सीरीज हम 1 फरवरी से स्टार्ट कर देंगे, उसके बाद रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएंगे। टोटल फ्री है। इसका फ़ायदा अगर जो आप उठाना चाहते हैं तो तुरंत रजिस्ट्रेशन कराएं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने अपने ग्रुप पर शेयर कर लें। ओके।